स्वागत है आपका Nikhari Hindi Tutorials में। आज की कहानी का नाम है ऐब मत देखो गुणों को देखो। साधारणतया दोस्तों, हम सब लोग दूसरों के दोष और कमियों की ही अधिक चर्चा करते हैं, उसके गुणों की चर्चा कम ही होती है। यह छोटी सी कहानी इसी बात को दर्शाती है। एक बार महाकवि कालिदास से राजा ने पूछा, आप इतने बड़े कवि और विद्वान हैं, फिर भी ईश्वर ने आपके साथ ऐसा क्यों किया कि बुद्धि के समान काया और सुंदरता नहीं दी? कालिदास राजा के इस व्यंग्य को तत्काल समझ गए, पर उस वक्त तो वे बिल्कुल शांत रहे। जब वे महल में पहुंचे तो उन्होंने दो बर्तन मंगवाए। इनमें से एक मिट्टी का था और दूसरा सोने का। उन्होंने दोनों बर्तनों को पानी से भर दिया। इसके बाद कालिदास ने राजा से पूछा, महाराज, किस बर्तन का पानी ठंडा और मीठा होगा? राजा ने तपाक से जवाब दिया, मिट्टी वाले बर्तन का। कालिदास मुस्कुराए और बोले, राजन, जिस तरह जल का ठंडापन बर्तन के मिट्टी का या सोने का होने पर निर्भर नहीं करता, उसी तरह बुद्धि भी व्यक्ति की बनावट पर निर्भर नहीं करती। इसलिए व्यक्ति के गुणों को महत्व देना चाहिए, न कि उसके शारीरिक बनावट को। आत्मा की सुंदरता ही सबसे बड़ी सुंदरता है। बुद्धि व महानता का संबंध सीधे आत्मा से होता है, न कि शरीर से। कालिदास के इस जवाब ने राजा की आंखें खोल दी। दोस्तों, यह छोटी सी कहानी बहुत बड़ी सीख देती है कि हमें सदैव दूसरों के गुणों को देखना चाहिए, न कि उसकी कमियों को। धन्यवाद। ऐसे ही और वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।